नमस्कार दोस्तों, इस समय हम हाजिर हैं गोरखपुर के ग्रामीण इलाके में और यहाँ पर जो है जो लोकल खबरें हैं उस चीज़ को हम दिखा रहे हैं। यहाँ पर देखिए रोड जो है काफ़ी जो है बुरी हालात से जो है गुजर रहा है और तमाम लोग जो भी लोग आ रहे हैं, देखिए इनको थोड़ा दिखाइए, इनको दिखाइए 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 थोड़ा। रुके भाई साहब, रुके रुके। कहाँ से आ रहे हैं? कहाँ से आ रहे हैं? देखिए ठंड के नाते जो है इनका आवाज़ नहीं निकल रहा है या गर्दा के आवा- जो कारण इनका आवाज़ नहीं निकल रहा, बताइए कहाँ से आ रहे हैं?
आ रहे बनवार पर से।
बनवार पर से आ रहे हैं। रोड के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
रोड के बारे में बहुत बढ़िया है।
बहुत बढ़िया है। इस रोड को भारत रत्न दे देना चाहिए कि नहीं दे देना चाहिए?
हाँ एकदम एकदम तुरंत देना चाहिए।
यहाँ के जो विधायक हैं, जो भी यहाँ के मतलब आला अधिकारी हैं, उनको देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए भारत रत्न?
देना चाहिए और गाड़ी चलता है गिर जाए वहाँ जो मर जाए चाहे कुछ ही हो गए।
हाँ, कभी गिरे हैं अभी?
अरे अभी तो वहीं गिरे हैं।
अभी गिरे? चलिए चलिए, पहला पहला जो है उद्घाटन आपने कर दिया है, हमको लग रहा है आप ही नहीं, इसके पहले जो कई सारे लोग गिर चुके होंगे, तो क्या कहना चाहेंगे सरकार से?
हाँ। सरकार से चाहेंगे कि इसको बनाए नहीं वैसे रहने दीजिए।
रहने दे, ताकि इसी में नहीं जो है गर्मी के सीजन में, गर्मी के सीजन में देसी पाउडर का आनंद लेते रहें और बरसात के सीजन में जो है वो क्या बोलते हैं तेल का मजा लेते रहें इसका, हाँ झूले का भी मजा लेते रहें।
हाँ। गिरते रहे बढ़ते रहे। तेल का मज़ा नहीं धूल का मज़ा लेते रहे।
तो कुछ कहना नहीं चाहेंगे सरकार से?
जो नहीं कहा कहेंगे सरकार देख नहीं रही है।
हाँ। देखिए सरकार जो है अपनी आंखें जो है बोलते हैं कानून अंधा है और कहीं ना कहीं सरकार भी उसी तरह से जो है अंधी हो चुकी है और इस तरह से जो रोड है उसके बारे में जो है ज़रा सा भी वो जो है केयर नहीं कर रहे हैं। सरकार के जो भी नुमाइंदे हैं, जो भी उनके दलाल हैं, वो वो तो सबसे ज़्यादा जो है चाहते हैं इस तरह से जो भी सड़कें रोड है उनका विकास कभी हो ही ना। यदि चाहते हैं वो ये जो है रोड कम से कम हमको लग रहा है दस से बारह पंद्रह साल हो गए हैं और अभी तक इसका जो है कोई मरम्मत नहीं हुआ इस पर। और इस पर डेली जो है ओवरलोडेड जो है ट्रक चलते हैं, ट्रक चलने के कारण जो है इस पर इस तरह से जो है हालात बन गए हैं। और इस पर जो है देख पा रहे हैं इतना अधिक जो है इस पर धूल मिट्टी है। यदि आप गर्मी के सीज़न में इस पर चलते हैं तो धूल मिट्टी में फंस पर के जो है इस पर आप गिरते हैं और यदि बारिश के सीज़न में चलते हैं तो इस पर जो है आप कनई कचरे में जो है लुट लुट करके जो है गिरते हैं और चलते हैं। आइए अभी हमारे जो है आ रहे हैं, उनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं, देखते हैं क्या हालात है उनका। <clears throat> रुकिए रुकिए भाई साहब, रुकिए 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 रुकिए। कैसे हैं?
बढ़िया है एकदम बढ़िया है।
बढ़िया हैं। कहाँ से आ रहे हैं?
हम तो यहीं बगले गाँव से आ रहे हैं ऐरौली से।
अहरौली से आ रहे हैं।
हाँ।
रास्ता कैसा है?
रास्ता देख ही रहे हैं कितनी अच्छी कंडीशन है रास्ते की।
हम्म, तो इस रास्ते के लिए मेडल वेडल देना चाहिए कि नहीं सरकार को?
हाँ। बिल्कुल देना चाहिए मेडल सरकार को।
हाँ।
मेडल से लायक है रोड।
और प्रताड़ित हो रहे हैं कि नहीं इस रोड को लेकर के आप?
बहुत लोग प्रताड़ित हैं।
हम्म, तो और कुछ सरकार से डिमांड करेंगे अपनी?
हाँ। अब सरकार से क्या डिमांड किया जाए कई बार किया जा चुका है इसके लिए।
अच्छा, लेकिन सुनवाई नहीं है कोई अभी तक।
हाँ। कुछ नहीं है।
हाँ। सरकार भी निठल्ली हो चुकी है पूरी तरह से। आम जनता जो है बरगलाई जा रही है, तबाह है, परेशान है, अपने पथ में जाने के लिए जो है पूरी तरह से बाधाएं उत्पन्न हो रही है। अच्छा एक बात बताइए, और यहाँ पर विकास नहीं हो रहा है, ऐसा क्यों है?
अब उसका रीज़न हम कैसे बता सकते हैं?
उसका रीजन यही है, ये इसका रीजन यही है कि यहाँ पर रोड नहीं है।
यहाँ के शहरी हैं।
यदि रोड होगा तभी तो लोग यहाँ पर आएँगे जाएँगे, उसके बाद से यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेंगे और फैक्ट्री को जो है लगाएँगे। मेन कारण यही है कि यहाँ पर विकास नहीं हो पाता है गाँव का। चूँकि शहरों में लोग जब भी जाते हैं तो वहाँ पर अच्छी सड़कें मिलती हैं, अच्छे जो है वो साधन मिल जाते हैं जिससे शहर का विकास अच्छा होता है। लेकिन ग्रामीण इलाके में जाएँगे देखेंगे कोई जो है सड़क सुरक्षा कोई व्यवस्था बढ़िया नहीं रहता है, जिसके कारण जो है ग्रामीण के लोग हमेशा पिछड़े रहते हैं। आइए यहाँ पर हमारे साथी जो है कई सारे हाँ ग्रामीण लोग हैं, इनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं। क्या हाल चाल है?
बढ़िया है भैया।
यहाँ पर रोड पर रहते हैं खड़े, नाक में बहुत सारे गर्दे जाते होंगे और बारिश के सीजन में बहुत सारे पैर पर कीचड़ जाते होंगे, तो कैसे इसको जो है आप जो है फोकस करते हैं, झेल पाते हैं?
अब करना पड़ता है क्या करें?
हम्म।
मजबूरी हम लोग को ये ये मतलब यही एक रास्ता है हम लोग के लिए।
हम्म।
चाहे कीचड़ हो कुछ भी इसी रास्ते हम लोग जाते हैं या गिरे या कोई मरे अब क्या करें हम लोग।
हाँ। हम्म हम्म।
सरकार पता नहीं क्या क्या कर रही है कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
हाँ। हाँ थोड़ा इधर भी दिखाते रहिए, आप वीडियो दिखाते रहिए, चूँकि लोग आ रहे हैं और आते वक्त लोग गिर भी रहे हैं। थोड़ा इधर भी दिखाइए, चाचा जी हैं वो भी लोग गिर रहे हैं। आइए आइए आइए, <clears throat> अभी आ रहे हैं, इनसे भी रिव्यू लेने की कोशिश करते हैं। ठहरिए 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 ठहरिए, थोड़ा इनको दिखाइए चाचा जी को। रुकिए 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 चाचा जी, आइए। तो देखिए पैर को जो है नीचे ऊपर कर करके फिसलते हुए चल रहे हैं बेशर्मों की तरह, एक भी बार आवाज नहीं उठा रहे हैं कि इस रोड को बनाना चाहिए कि नहीं बनाना चाहिए। देखिए बेशर्म की तरह जो है किस तरह से वो चले गए हैं। दो लोग थे, ये लोग सरकारी कर्मचारी हैं, इनके मुंह और ये पूरी तरह से गुलाम हो चुके हैं। कभी भी जन, सरकार के खिलाफ ये बोल ही नहीं सकते हैं और इसी तरह इनके बच्चे भी जो है कहीं न कहीं गुलाम होते चले जाएंगे। इधर हमारे साथ जो है कई लोग हैं, इनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं। कहाँ से आना है सर?
मुरारपुर से।
मुरारपुर से आ रहे हैं। इधर गांव से होते हुए आ रहे हैं क्या?
गाँव से हो, होते आ रहे हैं।
क्यों नहीं इस रोड से आ रहे हैं आप?
बहुत ख़राब है बहुत ही ख़राब।
बहुत खराब है।
रात को आते हैं तभी गिर जाते हैं सवेरे आते तब वो ही एक्सीडेंट होने के चांस है जहाँ बालू वाला ट्रक चलते हैं।
हाँ हाँ हाँ
इसी कारण हम ये रोड ही छोड़ दिए। बहुत कारण है इसमें कि रोड जब से बालू का घाट चलना शुरू हुआ हुआ है तब से ये रोड क्षतिग्रस्त हो गया है।
हाँ हाँ पूरी तरह से ग्रस्त हो गया है।
जहाँ।
थोड़ा आइए और भी आ रहे हैं भाई साहब, इनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं। आइए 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 आइए, ठहरिए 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 जनाब, ठहरिए। सीएम के शहर से आप हैं, कैसा लग रहा है रास्ता पर?
बहुत खराब है इतना रोड खराब चल रहा है।
हाँ, खराब चला है, मजा आ रहा है चलने में?
नहीं मज़ा नहीं आ रहा।
कैसा लग रहा है?
क्या सर बताइए।
कैसा लग रहा है रोड पर चलने में?
रोड तो बहुत खराब है क्या किया जाए मजबूरी है चलना है।
खराब है। गाड़ी इधर उधर फिसलती है नहीं फिसलती है?
बहुत फिसल है भैया गाड़ी पे लोड भी बढ़ता है ज़्यादा।
हाँ, माइलेज सब तो बहुत बढ़िया होगा।
जी? माइलेज तो बहुत कम दे रहा है बढ़िया कैसे देगा भैया?
माइलेज बहुत। हाँ चलिए, इस रोड के लिए क्या कहना चाहेंगे सरकार से?
अब सरकार से मांग यही करना चाहिए कि बनना चाहिए रोड अच्छा अच्छी तरह से बनना चाहिए।
चलिए।
रिंट टैक्स लेंगे पैसा तो ले रहे हैं रोड टैक्स का।
और गाड़ी खड़ा करने का टैक्स तो देना।
टैक्स टैक्स आप ही टैक्स टैक्स आप भी देते हैं।
क्यों क्यों नहीं देते हैं भैया?
कहाँ टैक्स दे रहे हैं?
भैया जी इसमें रोड टैक्स तो गाड़ी चलाने का भी देते हैं इसमें सब तरह से दे रहे हैं।
अरे टैक्स देखिए आप खाना खाते हैं।
एक सुनिए सरकार अगर जो ले रहा है तो टैक्स मान लीजिए एक छोटा सा पाउच वो खरीदेंगे कुरकुरे तो, जो उस पर भी टैक्स देना पड़ता है।
हम्म। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। इसी तरह से जो है इसी तरह से आपको जो है जगना चाहिए। बहुत बढ़िया।
देना पे ले देना पड़ता है हर एक चीज़ पे देना पड़ता है टैक्स। अभी कोटा में जाइएगा फ्री का राशन है उसमें दो रुपया चार्ज अधिक रहते देना पड़ता है।
हम्म हाँ। हाँ हाँ बहुत बढ़िया। देखिए इनको जो है जानकारी है कि यह यदि पानी पी रहे हैं कुरकुरे खा रहे हैं बिस्कुट खा रहे हैं उन तमाम चीज़ों जो पर जो है इनको टैक्स देना पड़ रहा है तो सड़क व्यवस्थाएँ क्यों नहीं मज़बूत हो रही हैं?
जी सर उस पर भी देना पड़ता है। दर बेकार है क्या कहा जाए अनाप शनाप तो बोला उचित नहीं होता है।
हम्म। नहीं उचित नहीं होता है लेकिन
हाँ लेकिन परेशानी हो अब चलना है तो चलना है भाई इसी रोड पे।
हम्म।
अब बरसात में तो एकदम नहीं चल पाते हैं।
तो सरकार से कुछ गुजारिश करेंगे?
गुजारिश यही करेंगे कि भाई रोड जल्द से जल्द बन जाए।
हम्म। आप भी कुछ कहना चाह रहे हैं?
बस सर वही रोड तो हम खुद ही बता रहे हैं रोड इतना खराब है कि इस पर चलने के लिए जो आदमी गर्दा से भर जाता है तो क्या चलेगा आदमी?
चलिए अच्छा ठीक है। चलिए। तो देख पा रहे हैं यहाँ पर जनता जो है पूरी तरह से जो है तबाह है इस रोड को लेकर के। और कहीं न कहीं उनके बैकवर्ड होने का सबसे बड़ा रीजन है ये रोड। यदि रोड पर जो है अच्छी व्यवस्थाएँ होती तो शायद इस तरह से जो उनको दिखाइए थोड़ा से जो है पैर को रख करके साइकिल चला करके आ रहे हैं। आइए आइए। आइए आइए, आपका स्वागत है, आइए। बिंदेखलपुर से आ रहे हैं और बिंदेखलपुर जाएँगे, पता नहीं है कोई मंजिल का ना कोई ठिकाने है इस दौर में। आइए, फिर भी आपका स्वागत है इस इस चैनल पे और इस रोड पे। बहुत बहुत स्वागत है, आइए आइए। तो देखिए इधर चचा जी आ रहे हैं, भैया जी हैं, और भैया जी कैसे हैं? ठीक है।
हाँ।
रोड का हालत कैसा है?
बहुत खराब है।
बहुत ख़राब है, क्या कहना चाहेंगे?
क्या कहना चाह रहे हैं बनने के लिए।
देखिए अभी जो है बनने के लिए ही बता रहे हैं और यहाँ पर एक छोटा सा रामर जो है आ रहे हैं। देखिए क्या हाल है? देश के भविष्य है, पढ़ते वढ़ते हैं?
हाँ टेंथ में।
कौन सी क्लास में? टेंथ में। देखिए देश के भविष्य हैं और इसी रास्ते डेली आते जाते होंगे। कहाँ पढ़ते हैं?
Shri Ram Rai inter college Bhawajitpur.
Shri Ram Rai कहाँ घर है? Bhawajipur. अच्छा अच्छा चलिए उधर से आप तो आते जाते होंगे तो इधर कम आना जाना होगा, लेकिन इस रोड के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
बनवाइए रोड खराब हो गया बहुत ज़्यादा।
हाँ हाँ अभी चलिए।
बाइक फिसल रही है।
हाँ चलिए हेलमेट का यूज़ करिए तनी आप लोग। और भैया कैसे हैं?
सब बढ़िया है।
बढ़िया है।
हाँ हाँ बढ़िया है।
रोड वोड बन नहीं रहा है, क्या होगा इसके लिए? आवाज़ उठाइए आप लोग।
ऐसा है देखिए अब इसका ज़िम्मेदार जो सरकार होगी और ये पी डब्ल्यू डी में आता है हैं और हमारे विधायक जैसे भाजपा के विधायक हैं अपने अपने ज़िले के माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्य आदित्यनाथ जी हैं।
हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो मैं एक मैं ये कहना चाहता हूँ कि मतलब मैं कुछ पह, कुछ दिन पहले मैं पेपर में पढ़ा था कि पी डब्ल्यू डी जो है ये बनने के लिए रास्ता माननीय विधायक जी उठाए थे।
हम्म हम्म हम्म
अब वर्तमान समय में जानते हैं जानते ही हैं वो राजेश त्रिपाठी जी हैं।
राजेश त्रिपाठी जी। हम्म
तो आवाज़ उठाए थे मांग किए थे मैं पेपर में पढ़ा था तो जल्द से जल्द बनेगा ये बात नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ अपने ज़िले में माननीय
तो यहाँ के विधायक जी हैं राजेश त्रिपाठी जी। राजेश त्रिपाठी जी से हमारा आग्रह है, अनुग्रह है कि एक बार इस रोड पर ज़रूर से आइए। आने के बाद से जो है इस रोड का जो रोड का जो दशा है उसे एक बार जो है आप अपने संज्ञान लीजिए और आपके साथ जो है पूरी जनता खड़ी है। आपके विधानसभा के बड़हलगंज विधानसभा, चिल्लूपार विधानसभा के सारी जो है जनता आपके साथ खड़ी है। एक बार ये आप आवाज़ उठाइए ताकि यह जो है बन सके।
मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर ये जैसे इधर भी बन जाता है पिच उधर भी पिच बन जाता है तो इस इस ज़मीन जैसे गाँव के जो ज़मीन है किसानों का ये समझिए सोना हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म। हाँ एकदम सोना हो जाएगा, सोना हो जाएगा।
ये बहुत अच्छा काम होगा। अगर बन जाता है तो बहुत अच्छा है लोकल
अच्छा एक बात बताइए, ये रोड रोड ये ग्रामीण इलाके का पिछड़ने का सबसे बड़ा रीजन क्या हो सकता है?
बन जाए। हाँ?
सबसे बड़ा रीजन क्या हो सकता है?
क्या कहना चाहते हैं हम नहीं समझे।
ग्रामीण इलाके का पिछड़ने का सबसे बड़ा रीजन क्या हो सकता है?
अब बहुत सारी कमियाँ हैं लेकिन रही बात है कि अगर पिच हम लोगों के लिए बन जाता है दोनों तरफ़ तो बहुत ही अच्छा है जान लीजिए।
हम्म सबसे सबसे बड़ी कमियां, सबसे बड़ी कमियां मान लीजिए, सबसे बड़ी कमियां जो है रोड ही है।
इस इस सड़क पार इस पर भी पिच बनना चाहिए उस पर इस पार भी बनना चाहिए।
देखिए चाइना जो है विश्व पर विजय पाने के लिए सीपीसी और ना नाना प्रकार के जो है रोड पूरे पाकिस्तान से अफगानिस्तान जो है और इधर जो है उत्तरी कंट्री और पश्चिमी कंट्री जो है चौमुख से जो है वो घेर रहा है जो है रोड के माध्यम से, और भारत को घेर घेरने के लिए जो है भारत के सीमाओं तक जो है रोड का निर्माण करा है ताकि वह भारत पर जो है विजय पा सके। लेकिन ऐसा होगा नहीं, चूंकि यह सन उन्नीस सौ बासठ नहीं है, 2022 है। इस समय मुंह तोड़ उसको जवाब दिया जाएगा। तो उसकी रणनीति को समझना चाहिए, उसी के हिसाब से जो है अपने देश में भी जो है रोड का निर्माण होना चाहिए ताकि ग्रामीण इलाकों का जो है निर्माण हो सके। और आइए देखते हैं यहाँ पर एक है और बहुत ही होनहार व्यक्ति हैं और इनसे भी जानने की कोशिश करते हैं। बताइए इस रोड के बारे में क्या जानना, अ, क्या कहना चाहते हैं?
इ रोडवा साला एकदम मजा आता चलाने में। गड़िया ऐसी भागती है ना कि उसकी गांड फाट जाती है।
अच्छा। हाँ
हम्म।
हाँ, तो कभी गिरे उरे हैं इस पर?
गिरे तो नहीं है बाकी बाइकिया चलाने में मजा आता तेलवा खूब जरता है साला।
अच्छा, एवरेज खूब बढ़िया मिलता है।
और ये साला इतना मिलता है क्या बताया जाए।
हाँ, तो सरकार से कुछ कहना चाहेंगे?
सरकार बहुत घोटाला कर रही क्या किया जाए।
हाँ
सरकार पैसा दे रही है बाकी जो साला नेता ठेकेदार जो है सारे काम नहीं कराते हैं।
हाँ, सब खा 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 कर बैठ गए ना ये।
हाँ।
देखिए जनता भी कुछ कुछ जानती है, लेकिन अब क्या कर सकती है। हम लोग हैं मीडिएटर, मीडिएटर का काम होता है जनता की बात सरकार तक, सरकार की बात जनता तक पहुंचाने का। तो हम अपना तो फर्ज निभा रहे हैं, साथ ही साथ आपका जो फर्ज है उसको भी निभाइएगा और वीडियो को अधिक से अधिक जो है शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। हम्म?